तो हेलो दोस्तो हम लोग का यहां पर प्रश्णमाला टू ए चल रहा था ठीक है जिसमें से हम लोग फर्ष्ट वीडियो में हम लोग क्या किये थे छे तक बनाए थे फिर से लेके बारा तक बना ले थे आज हम लोग 13 से कंटिनुव करते हैं दोस्तो इतना बेस्ट कंसेप्ट आप लोग को कहीं नहीं मिलेगा एक बार इसको बढ़िया से देखिएगा आप लोग विश्वास नहीं होगा जाके हमारा दूसरे चैनल पर जाके प्लेलिस्ट में बता दिया गया है आप जाके वहां पर देख सकते हैं कितना कोश्चन यह सब सुगम गणित का बेस्ट कंस समझते हैं ठीक है जो तीरा नमर के एक कोडिंग है इसको एक बार देखिए दूसरा सा पैसेंस रखके पढ़ियेगा ना तो हरी चीज बढ़िया से समझ जाईएगा इसलिए आपको बोल रहे है कि पैसेंस थोड़ा सा रखिए और बढ़िया से समझेगा कोई दिकत नहीं ह कैसे बता है कि आप लोगो सम्झाओं दिक इंखके है यहां पर है 121 बड़ाबर कैसे-स कर दियाamas 2020 का डिया है zones-3 fought wald तीन चार पांच तिए फिर एक प्लस दो प्लस तीन प्लस दो प्लस एक कर दिया है को ने का मतलब के यह तो चार दिया है थे दो को बार लेके चलते हैं तो देखिए को क्या की दो लिख दिया है थे ? तो तीन को लेके कई गोंग है तो देखे एक दो तीन गोंग है तो इसलिए तीन को क्या किया है तीन बर करके स्क्वाइल कर दिया ठीक है यहां पर देखे चार है बीच में चार है ना तो चार के बाद क्या किया है देखे चार को लेके कई गोंग है तो देखे एक दो तीन चा तो इसलिए तीन को बीच वाला अंक ले लिए हैं और एक दो तीन को लिख दिये हैं तो इसमें भी बनाना है तो कैसे हम लोग करेंगे तो लोग समझेंगे देखेंगे अब लोग 23 को बना सकते हैं देखें दिया है यानि हम लोग यहां पर तीन देंगे तभी ना एक दो तीन है एक दो तीन कर दिया है तो । कुरकर दिया है यानि हमें आप यह लिए और यहां पर होगा देखे एक दो नोमर नोमर कुष्छन क्या कर रहा है तो देखे दो के बहुत हैं कि एक दो और ही चार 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 का एसकौायर कर दिया है और यहां पर 1 प्लास 2 प्लास 3 प्लास 4 प्लास 3 प्लास 2 प्लास 1 कर दिया है यानि हम लोग बीच में क्या लिखेंगे तो देखें बीच में तो चार चार दिया है तो चार तो लिखेंगे और देखें चार को लिखेंगे एक दो तीन चार को चार को है तो इसलिए चार को कितना बार लिखे एक दो तीन चार बार लिखेंगे ठीक है समझ गए होंगे आपको एकदम सिंपल में दोस्तों आप लोग इसको समझ सकते हैं बस इसको एक बार कंसेप्ट समझना था था थोड़ा सा पैसें से पढ़िएगा तो हर एक चीज मनें ध्यरे पूर्वक पढ़िएगा तो हर एक ची प्लॉस पांच प्लॉस चार प्लॉस तीन प्लॉस दो प्लॉस एक ठीक है अब देखिए अब हम लोग का बीच वाला पार्ट क्या है पांच है पांच है ना तो हम लोग किसका स्कार करेंगे या नि देखिए 500 लिखेंगे लिखेंगे लेकिन कितना पांच लिखेंगे तो लिखेंगे 1 2 3 4 5 पांच को हो गया है यानि इसका मतलब सब असका हो गया है यानि lige हो ठीक है फिर मोट है कि इन उन्ट पैंठ टीन हो जोड़ दिया bir है만 फॉछ ऑघ्र दिया हूए दिया ना फिर लोग किया करेंगे यहां पर चौ देखेए यह दो तीन चार पांचव हो हो है िए यह भी लिखतना चार पर papers श्र 모양 छोड़ दी है इसको फिर 1 अए प्लास-धू प्लास-ध्यू चोर फ। है, उसरी है प्लास-धव। है तो फ। udah एस to be आप लोग समझाना था शेकलिए पर गए उसके बाद आप लोग सिंपली समझ गए ठीक है अब देखिए अब हम लोग का चौदा नमर में क्या कह रहा है ध्यान से समझेगा दोस्तों थोड़ा सा पैसेंस से पढ़िएगा तो आप लोग इतना बढ़िया से समझेगा ना कि कभी भूलिएगा नहीं इसलिए थ पर कहीं भी ऐसा कंसेप्ट आप लोगों नहीं मिल पाएगा ठीक है बस एक बार ध्यारे पुर्ण पढ़िए इसको और हर एक वीडियो डेली का डेली दिस तो अप्लोड किया रहा है इसलिए अप्लोड अप्डेट रहीएगा फिर देखिए हम लोगा कह रहा है क्वेस्ट हम लोगा क्या है इसके आठासी दिया ऊठाइव नंटावहा ना देखिए है ठाया इक का हम दोका दिया हुआ है a Indonesia do लिखने के कह रहा है तो आठ को उठाएंगे और आठ में आठ से गुना कर देंगे आठ अठाएंगे चार इकाइं अंक बराबर क्या लिखेंगे चार फिर सेकंड नमर के दिया है तो चीयत्तर दिया है तो छोग भी यह रख तो छोग पुर्णा चौकर देंगे निच रख लेगा तो लिखते हैं कि इंकाई अंक बराबर अब काई आप बराबर चोग है तो च्टिक है यहां पे दिया है थीन नमबर तीन नमर हम लोगा देखिए दिख रहा है ना बढ़ी ऐसे देखिए तीन नमर का हम लोगा कह रहा है क्वेस्चन तीन नमर तीन नमर का दिया हुआ है क्या तो 3829 यानि 9 है लास्ट में काई अंक है ना तो 9 का भी स्क्वाइर कर दिए 9 गुणा 9 9 करते हैं चोच्वाइर करेंगे 9 9 81 यानि कितना हो जाएगा लास्ट में क्या हो गया एक तो यह लिख देंगे कि इक अंक बराबर है काई अंक बराबर एक ठीक है एक इस तरह हम लोग हरी कोश्चन को एक और इसमें कहाए इसको भी कंप्रेट करते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट कोश्चन पर चलेंगे एक और तो दोस्तों है यहां पर च्यार नम्मर कुस्च्चन क्या है यहां दिया है एक दो तीन च्यार पांच छो पिर हम लोग आ है तो च्छोव गुणा च्छोव करेंगे जो कितना हो जाएगा देखे 14 नमर तक हम लोग complete कर लिए 13-14 आसनि से प्लोग समझ गए होगे अब 15 नमर कोचन देखते हैं को रहा है कि योग किए बिना योगफल प्राप्थ कीजिए ठीक है योग किए बिना योगफल प्राप्थ कर दिए इसका क्या होगा तो देखिए सबी संख्या हम्लों का क् रहे हो दोस्तों योग किए बीना योगफ़ प्राप्त कितों सबसे पहले इसको समझेंगे कि इसके बाद हम लोग बनाएंगे आगे तो देखिए हम लोग लिखेंगे कि प्रथम प्राकित संख्याओ का योग अगर होगा तो अगर होगा अगर योग होगा तो एन होगा हालाकि आपको समझ में आया होगा अब हम आप लोग को समझाते हैं देखिए एक नमर प्राकित संख्याओ का मतलब होता है कि कि कितना दिया हुआ है तो साथ गो प्राकित संख्या दिया हुआ है जो है यह संख्या कतना कि यह लिखे से लिख होगा तो एक नहीं होा तो रूखए आप लूग हम लोग कि यहां पर 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9 plus 11 plus 13 ठीक है यानि 7 को तो 7 लिएगे यानि इसकी संख्या इन मतलब होता है संख्या कितना इसका संख्या है संख्या कीतना है तो साथ कितना हो जाएगा एक यासी तो यह भी हम लोग का एंसर हो जाएगा तो यह सब एक प्लस तीन प्लस पांच लिख दिए ठीक है यहां पर हम लोग प्लस तीन प्लस पांच प्लस प्लस हम ले लिए फिर मालेजे साथ ले लिए ना यह सब भी समसंग क्या है तो फिर हम लोग देखेंगे एक दो तीन चार चार लो है तो च्यार का स्कॉार कर देंगे एनले कितना होगा सोलओ सोलओ हो गया अब इसको फिर हम लोग का प्रयास करिये हना समझ्च लेट नहींट वह फिर इसको मालेजे स्टे यह जो जोड़ते हैं कि इसकर पांच पंदर एक सोला हाश शोला ना जोडने पर भी 6 रहना तो यह जो है हम लोग का यह डारेक्ट हम लोग बीना जोड़े हुए हम लोग बता सकते हैं कि यह अगर दे दिये तो कितना संख्या अगर दिया हुआ सब्सक्राइब कर देए तो इसम पल फिर हम लोग यहां पर नमर को चलते हैं ठीक है थर्ड नमर कोचन दोस्तों तो थार्ड नमर कोचन में चलेंगे थो इस नमर कोचन क्या रहा है कि दो यह देखे लगातार समसंग है दो चार चोबगातार होगा सब्सक्राइब तो आथ दो चार चोब आठ दोस बारो चौदो 16 अब देखिए एक दो तीन चार पांच छो सात आठ रना तो आठ गों आठ वह थो आठ गो सोट प्लस आठ बराबर कितना हो जाएगा बहुत तर हम लोग का एम्सरीप कितना होaina बहुत तो आपHaul मतरों अब हिसको जोड़ने में अपको टाइम लगए तो हम लोग एक हो एक जांपल के छोटा सा एक हैंग आप लोग बता देते हैं कि आप लोग को टाइम भी नहीं लगे और समझ में भी आजाए देखिए माली यह दो है चार है चोव है और आठ है इतना तक हम लोग ले रहते हैं ठीक है अब देखिए कितना संख्या देखिए एक दो तीन चार गोई तो चार का क्या कर देखिए एन अर्फ हम लोग सही में इसको जोड़ते हैं तो तो संख्या है या यान इन आत्ली हने के दिखत नहीं होगा ठीक है और फिर क्या दिया हुआ है देखें यहां पर दिया हुआ है इसली अब लोग को सब कंसेप्ट बथा रहे हैं तो चैनल को अगया सब्सक्राइब करें दोस्तों की आप लोग लोकote है दो चार चो आर्ट दोस बारो है ना बारो दोस बारो चोदो फिर 18 फिर 20 फिर क्या दिया है तो देखिन यह तो जब बारो को स्कॉस्वार कर देंगे और प्लस का बार याने बारबर नहीं इसको जोड़ेंगे तो चो और ये 5 और ये एक यानी एक सो च्छा पन्ज ओगा हम लोग का क्या हो जाएगा ये संब्लेख लेज़ा दिया हुए न है कि दिक्कत नहीं हो आप लोका ना इसका ऊपन ठीक है सपोर्ट करिए दोस्तो आप लोग को इतना बेस्ट कंसेप्ट हर एक चीज़ का दिया जाएगा कि कुछ एक्स्टा इसमें मिल रहा है इस चैनल पर चलिए देखते हैं फिर आम लोग नेच्ट को दोस्ते देखते हैं दोस्तों उसके बाद हम लोग यहां पर देखिए शोलो पूरा बुक को पढ़ा देंगे कि आप लोग को हैं सर कुछ एक्स्टा हम लोग पढ़ ली हैं इस बुक के माध्यम से थोड़ा सा समझेगा इसको सुरा नमर देखिए हम एक अलग कंसेप्ट देना चाहते हैं इसमें देखिए कर रहा है कि 36 को 26 संख्याओं के यूग के रूप में अगर 65 में संख्याओं के रूप में लिखे तो ऋगर हम लोग 6 का इस्क्वाइर करते हैं तो क्या हो जाएगा 600 33 еще Dash jeśli जाने निसको कितना लिखेंगे के दोगए 6 लिखाल निखेंगे 6 बार संख्याई मताव hablar लाइन से प्रकीट जो होता है हम लोग का यह प्रस तीन प्रस पांच प्रस साथ प्रस नव π्लस प्रस एक एक यार अग दिए लिए दो तीन चार पांच जोड़ेंगे इसको साथ तीन दोस नो एक दोस बीस देखिए देखिए यहां जोड़ने का सबसे पर सिंपल यह करने का सिखे सबसे पर लेखिए साथ तीन दोस हो गया 9एक दोस हो गया इस अब जड़ने के लिए प्रश्व होगा ठीक है फिर इसी तो नमर है कोई दोस प्रकृतिक बिस्मशंख्या के लूप में लिख히ें दस प्रक्रितिक बिशम संग गया यानि दस को भी सम्प्रकिति हो लग देंगे तो एक प्लॉस तीन प्लस प्लस पांच प्लस थे लिए यान इसको जूढ़िए गाना तो जूढ़िे गाना तो उसी तरह रहुतूलिगा है कि उनिऊ कािक और के बीच कितनी प्राकृ्तिक संख्याह से संख्या 이제 प्राकृतिक संख्याहा है वह निकालना है इसको समझते हैं होता है Duty क feder taste हैंगे इसको हम लोग का कितना नमड है 17 नमर यहां सटरय का एक नमर है भीच से कटने संख्या है इसका फर्मूल हूंभ टोए अगर इसका प्राकिरत संख्याहरों कर निका लेंगे तो लिखेंगे कि 19 स्क्वाईर और 20 स्क्वाईर 20 स्क्वाईर के बीच प्राकिर्त संख्या भर ठीट संख्या बराबर हम लोग का सिंपल हुए में रही device 29 का sqaire माइनस का क्या कर देंगे 20 का sqaire माइनस का sqaire कर देंगे और माइनस का 1 कर देंगे ठीक है अब देखिए अगर इसको हम लोग बनाते हैं तो देखिए इसको देखिए फर्मूला पर आए थे आप लोगको क्या होता है a square minus b square होता है a plus b into दो ए माइनस भी हम लोगा फर्मूला होता है फर्मूला के देखिए समझिए का पॉले दूस्तों यह नहीं कि किसे तरह हम लोग बना दिये और समझ में आया एक यह इसे नहीं पुरिश का जो एक्चुल नियम होता है उसको समझिए का उसके पाद आराम से बनाएगा तो आप प्लस का 20 देखिए किताब के कोड़ नहीं चलिए समझेगा पहले क्या होगा ठीक है 19 प्लस सरी 20 प्लस का 19 एक ही बात हो गया चाहिए 19 प्लस का 20 और यहां पर 20 आम माइनस का चाहिए इसको हम लोग थोला सा बढ़िया से बनाते हैं थोला दिकत हो जाएगा 19 इसका 20 का करेंगे वन करेंगे यानि इसको हम लोग ए ममनेंगे इसको माइनस की मनें यह स्वाम भीकर फिए प्लस भी करेंगे ठीक है एप्लस वी ए क्रेंगे तो बीज आप प्लस का 19 करदेंगे ठीक है और यह बीज आम माइनस का line कर देंगे हहां यह मेन ब्रैकेट होगे הם ils का ओन होग गया ठीक है आप देखें इसको जूड यहां पर अपर का कुछ पढ़ा हुआ है ठीक है तो 39 से कम 49 माइना करेंगे तो कितना हो जाएगा और 30 30 समय का एंसर हो जाएगा ठीक है अनि 12 स्कॉर और 20 स्कॉर के वीच में लोगा कितना संख्या है तो एक सोचोविस के बीच कर रहा है कि कितनी प्रकृति संख्या है तो सेम तूसे तरह करेंगे एक सोचोविस का स्कॉयर कर देंगे और माइनस एक सोचोविस का स्कॉयर कर देंगे और यह ब्रेकेट खेंगे ठीक है मैं ब्रेकेट और माइनस का वन कर देंगे फिर हम लोग क्या करेंगे देखिए एप प्लस बी इंटु ए-प लोगो बता है ठीक है एप लोग अभी चोटे हैं तो आप लोगो इस सब समझेना है अगर समझेएगा तो आगे आप लोग का बहुत बढ़ियां से बेस मजबूत होते जाएगा ठीक है इसको जोड़ेंगे तो चार तीन साथ हो जाएगा दो-दो चार हो जाएगा और लोग का एंसर तो आप लोग 17 हम बना दीए देख लिखी विद्धी इस तर रहा है। कोई दिकत नहीं है तो 18 नमर का एक नमर को कैसे बना देंगे इसको भी हम लोग कैसे बनांगे देखिए हम लोगी का दिया हुआ है कि एक नमर में हम लोग का दिया हुआ है ठीक है और यहां पर हम लोगा हो जाएगा 225 माइनस का पुचीस हो जाएगा और प्लॉस 25 का स्क्वार हो जाएगा ठीक है तो इसमें यह हो गया कोई दिकत नहीं है उसके बाद फिर हम लोगा दो नमर जो है दो नमर है देखिए गांज़ करूंइगे, टीडा है, फिर लोग क्या करेंगे, गांजबी को गांजबे और प्लस करके, क्या करेंगे, अबलों क्या कर देंगे, तो यह हम्लों का सबस्क्ति एक पाइथागोरियों त्रीक ग्याद कि जिसकी एक संख्या कितना है चोविस है थीकि एकदम हम लोग simple समझेंगे कैसे trick पाइथागोरियो संख्या समझेंगे यहाँ पर देखिए trick पाइथागोरोस प्रयाप्त करने के लिए trick पाइथागोरोस प्राप्त करने के लिए trick पाइथागोरोस प्राप्त करने के लिए हम लोग का पहला जो होता है पहला पहला इस दूसरा लिखेंगे समझेंगा दूसरी संख्या बराबर टूर्ड दूसरी संख्या अ हुआहा ड्र स्क्वाइर माइनस का वन और पहली संख्या दूसरी संख्या और तीसरी संख्या बराबर तीसरी संख्या बराबर एन स्क्वाइर प्लस का वन अब देखिए हम लोग को पहला क्या बोला है 19 नमर का एक नमर कोश्चन में बोला है हम लोग का क्या कि पाली संख्या 10 बना रहा है बना रहा है ना पाली संख्या 10 बोल रहा है तो 10 पाली संख्या अगर होगा तो मालने जिए अगर बराबर क्या हो जाएगा 24 ठीक है फिर हम लोगा तीसरी संके निकाला है तो पांच स्क्वाइर प्लस का वन यानि पांच पुच्छीश प्लस वन बराबर कितना हो जाएगा 26 यानि यह अगर त्रीक पाइथा गोरस पूछ देगा तो क्या हो जाएगा तो यह 10 24 और 26 जो हम लोगा क्या होगा त्रीक पाइथा गोरस हो गया तो इसका फर्मूला क्या है टू एन एन स्क्वाइर मैंनस और एन स्क्वाइर प्लस ठीक है यह को और संख्या हम लोग का दिया हुआ है इसको हम लोग बनाते हैं देखिए दो नमर का फिर दो नमर भी हम सबस्क्राइब करना तो इन स्क्राइर सब्सक्राइब होगा लुगा है ज्युक्तरीकौन और इसको होड़िक तो 24 बद्वेस का फिर हमका 200 हो गया और प्लस का 485 को उने क Fraktion क्या हुआ टरी तरीक पैठागुल रहे संख्या हो जाएगा अराम से त्रीक पाइथा गुरस लिए तो इस तरह दोस्तों हम लोग आसानी से यह पूरा कोश्चन को हम लोग कंप्लीट किये और आप लोग देख सकते हैं कि इतना बढ़िया सब चीज समझाने के लिए उतना बढ़िया से नहीं समझाया गया होगा हो सकता है लेकिन पूरा पर्यास के हैं अपने से कि आप लोग को हर एक चीज को एक्स्प्रेंड करके सब चीज बताएं कि आप लोग को प्रोब्लम ना हो इसको आप लोग याद रखिएगा ठीक है इसको लिए जैहिंद और अपना प्यार इस चैनल पर बनाए रखिए दोस्तों पूरा इटुचेट दोस्तों यह सुगम गणित है ना आप लोग का सुगम गणित है पूरा बुक जो है आप लोग को ऐसे ही प्रोबाइड किया जाएगा पूरा एदम इतना बढ़िया से कंसेप् दिया जाएगा कि आप लोग को कभी विद्धिकत नहीं होगा बस इस चैनल पर बने रहे है और चैनल को सपोर्ट करते रहे है चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जैहिंद दोस्तों